दोस्तों, तुलसी का पौधा एक ऐसा पौधा होता है जो कि हिंदू धर्म की पहचान बना हुआ है। जो भी हिंदू धर्म से जुड़े हुए लोग होते हैं उनके घर में तुलसी का पौधा ज़रूर से पाया जाता है। लेकिन दोस्तों, समस्या ये आती है कि घर में राम तुलसी का पौधा लगाना चाहिए या फिर श्यामा तुलसी का। दोस्तों, इस डिसीजन को लेने के लिए पहले हम इनके गुणों को, इनके अंतर को समझ लेते हैं। रमा तुलसी, जिसे राम तुलसी, श्री तुलसी, उज्ज्वल तुलसी के नाम से भी जाना जाता है, उसे घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके पत्तों का रंग हल्का हरा होता है और साथ ही स्वाद मीठा होता है। और इसके विपरीत श्यामा तुलसी से श्याम तुलसी कहा जाता है क्योंकि इसके पत्तों का वर्ण श्याम होता है, बैंगनी कलर के इसके पत्तों का रंग होता है और स्वाद में मीठे नहीं होते, अपितु ये आयुर्वेदिक गुणों का खजाना होते हैं। इनका स्वाद थोड़ा तीखा होता है और ये गर्म तासीर के होते हैं। सर्दी, जुकाम इत्यादि बीमारियों के लिए तो ये रामबाण इलाज का काम करते हैं। लेकिन दोस्तों, पूजा की दृष्टि से समझा जाए तो घर में रमा तुलसी की पूजा अधिक की जाती है क्योंकि उसका सेवन करना भी आसान होता है और नुकसान नहीं होता। वहीं श्यामा तुलसी की मात्रा अगर अधिक ले ली जाए तो नुकसान भी कर सकती है। इसीलिए अगर घर में पूजा की दृष्टि से अगर लगाना है तो आपने रमा तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। वैसे आप घर में दोनों ही पौधे लगा सकते हैं, उसमें कोई भी परेशानी नहीं, नहीं होती। और जहाँ तक तुलसी के पौधे को लगाने की बात है तो आपने घर के नॉर्थ ईस्ट या फिर नॉर्थ दिशा में ही तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। भूल कर भी घर की साउथ ईस्ट दिशा में आप तुलसी का पौधा ना लगाएं। उसका रीज़न ये माना जाता है कि जो साउथ ईस्ट की दिशा है वो भगवान गणेश और शुक्र देव को समर्पित होती है और भगवान श्री गणेश को तुलसी अर्पित नहीं की जाती है। दोस्तों, कमेंट करके आप ये ज़रूर से बताएं कि आपके घर में तुलसी का पौधा किस दिशा में है, नॉर्थ या फिर साउथ।